कि अपते हुए है प्रेंड व्लकुम बेक टो वाइटूब चैनल क्रेटिव ग्लमर्जों सौ फ्रेंडस कैसे हैं आप सब आशा करती हो कि आप अपमी सहत्ता बख्पूर्द दियान रहे होंगे और पूरे पिटॉशन से ले रहे होंगे फ्रेंड्स जैसा कि मैं जो भी आपके लिए फेस्टक लाती हूं उसी एक एज होती है लेगी जो आज मैं आपके लिए सिरम लाई हूं वो टीनेजर से लेके हर उमर के लोग लगा सकते हैं इसके हमेजिन एफेट यह सिरम यूज सटके देखिए आप तो इसके अमेजिन रिजल्ट्स मिलेंगे सो डाइस बिना देर के हम यह मैजिकल सिरम स्टाट करते हैं अब ना लेट्स स्टाट एट सो फ्रेंड्स यह देखिए हमने यहाँ राइस ले लिया है इसको हम अच्छे से बॉल करेंगे हमें इसका पानी चाहिए तो हम अच्छे से इसको बॉल करके अपने फेस के लिए एक सिरम तयार करेंगे जो बहुत ही एफेक्टिव है डाइस आप में देखा है ट्रोलियन की स्किंग कितनी अच्छी होती है कितनी सॉफ्ट मुलायम और एक्दम क्लीन होती है तो आज हम वैसी थेरपी से बनाएंगे उनके ठान पान में और उनकी ब्यूटी प्रोडेट में सबसे ज़ाद जिस चीज़ता उप्योर होता है वो है राइस तो इसलिए हमने राइस लिया है राइस हमारी स्थिंग के लिए बहुत ही फाइदयमन होता है और आज हम इसके ह पानी से राइस वाटर से हम अपने फेस सा सिरम बनाएंगे जो बहुत ही इफेक्टिव है और अगर आप इसे हफ्ते में रोज इस्तमाल करेंगे तो आप उसे बाद अपने फेस से चमक देखना एदम बेदार निठार मिलेगा अगर आपके टालिस स्पोट से इदम बूर ह पिंपल से निशान है वह फट जाएंगे और बहुत ही क्लीम बलेगी पर शथ या यह कि आपने हटे इसे रेगुलर लेना है हम इसे एक हफ्ते के रिचार ट्यार कर रहे हैं त noi करेंगी सिफ़ आप हफladı के टियार करेंगे एक बार में और उसके बाएस से रिज़ल्ट आइ आप खुद बोलेंगे कि इससे अच्छा कोई सरम फेस्ट लें हो ही नहीं सकता हम इसे नाइट में यूस्ट करेंगे और सुबह नॉर्मल वाटर से फेस क्लींग कर लेंगे तो हम इसे अच्छे से उबालेंगे देखिए जाइस जितनी आपने ट्वंटिटी पानी की लिए है हमने सिर्फ एक पार्ट रखना है यानि 75 परसंट हमने पानी को धटने देना है और 25 परसंट ही हमें पानी चाहिए अच्छे से यह पख जाएं इसमें चावल देखिए गाइस हमारा पानी अच्छे से खिट चुक है और हमारे चावल भी इतने अच्छे से पख चुक है अब हम फ्लेम को इद्दम स्लो टरेंगे और इस चावल को अच्छे से हिला के डाइज आपने यह पानी लेना है इसमें से जितना आपने सिरन तयार करना है आप उसे हिसाब से पानी ले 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 हमने सिर्फ हफते का ही बनाना है यह हमने ले लिया है इसमें जो चावल के टर्ण है यह हम बाद में निकाल देंगे राइस यह हमें नहीं चाहिए और अब इस पर हम ठंडा होने देंगे बाठी यह इंग्रिएंट्स हम तम मिलाएंगे तो इसे ठंडा होने के लग देते हैं आप अब अग्ला इनियंट्स लेंगे हम अलोगिरा जल मैंने यहां ममा अर्थ का यूज़ किया है डाइस आपके पास जो भी अवेलेबल है आप ले सकते हैं यह मुझे परसनली बहुत पसंद है और हमारे फेस के और हेर के लिए बहुत ही अच्छा है यहां पर हम दो चमच अलोवीरा जल डालेंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे इसमें हम सिर्फ तीन इंडिडेंट्स डालेंगे और उसी से आप देखे अड़ाइस कितनी आउसम रिजर्ट मिलेंगे और चाहिए यहां पर हमने थर्ट चीज लिये है यह विटामिन ए के एवउन के कैपसुल एक हकृते के सिर्म में हम दो डालेंगे विटामिन E हमारे चहरे पे इदम ताजी और इदम फ्रेश लुक लाईगी और इदम विटामिन E से जो भी हमारे चहरे पे काले दाग धब्बे है डाइज वो सब हट जाएंगे ये देखिए एक बार आप ये सिर्म जरूर ट्राइप कीजेगा जो अपने पेस के पिंपल्स से दागोर से परिशान है या काले दाग धब्बो से परिशान है डाइज आप एक हफते से यूज़ करके देखिए जाएंगे और अगर हलके हैं तो बिल्कुल ही साफ हो जाएंगे और इतना प्लेन चहरा आपको दिखेगा आपना और बेदाग निखार मिलेगा डाइज इसमें हमारे कोई इंग्रेंट्स इतने ज्यादा नहीं है ये साइट चीज़े हमें घर पे ही मिल जाती है यह देखे जाए यह हमने फेश शिरम त्यार कर लिया है अब हम इसे क्लास की बॉटल में स्टोर कर लेंगे आपने इसे रेफ्रिजेट करना है और फ्रेंट्स एक हफ्ते के लिए ही बनाएए रोज आद तो फेश वस्ट रने के बाद इसे लगा कि सो जाएए और सुबह प्लेन वाटर से अपने फेश पो धो लिजिए एक हफ्ते में ही आपको इसे रिजर्ट्स दिच जाएंगे देखा फ्रेंट्स हमने इसमें तीनों ऐसी चीज़े लिए हैं जो हमारे फेस के लिए एक मैजिटल वर्क करती है डाइस अगर आपकी फेसी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप सिर्फ एक हफ्ता इसे इसमाल दरके देखिए आप फुद रिजर्ट्स बताएंगे और रिजर् सा इंजात हरूंगी सो फ्रेंड मिलती हों ऐसी ही एक नई वीडियो साथ आप से तब तक के लिए बाबाए